प्रेणा कथा हा कहो वो दोनों बर्तन साफ कर रहे थे उसकी पत्नी दो रही थी और वो सुकारा है था पिछली रात उसने दोई थे और जानने वाले पुरुशों से फरक वो घर के काम में हाथ बठा देता था कुछ महीते पहले उसने अपनी पत्नी की एक सहिली को कहते सुना था तो मैं बढ़ाई कि इतना ध्यान रखने वाला पती मिला है वो सोचने लगा कि वो प्रयास करता है कि ध्यान रखने वाला हो सके इस तरह बर्तन धोने में मदद करके ये दिखाने का एक तरीका था कि वो उसका ध्यान रखता था पत्तन धोते धोते दोनों बहुत से विश्यों पर बाते कर रहते बात बात में वो ये चर्चा करने लगे कि क्या गोरे लोगों को काले लोगों से शागिया करनी चाहिए वो बोला सब बातों पर विचार करने बाद तो ये लगता है कि ये ठीक विचार नहीं होगा वो बोली क्यों उसने अपनी पत्नी के चेहरे पर गुस्से के भाव पढ़ लिए वो जानता था कि उसको चुपी रहना चाहिए परंतु वो कभी भी चुप रहता नहीं था वो और अधिक बोलने शुरू कर देता था उसकी पत्नी के चेहरे पर वही गुस्से के भाव थे एक बर्तन को हाथ में पकड़ पकड़े वो फिर से बोली क्यों वो बोला सुनो सुनो मैं काले लोगों के साथ इसकोल में पढ़ता था मैंने काले लोगों के साथ काम भी किया है मैं और काले लोग मिलकर काम करने में कोई भी कठिना ही नहीं महसुस करते मैं नहीं चाहता कि अब तुम मेरी जिंदगी में आने के बाद ये कहने का प्रयास करो कि मैं जाती वाद मानने वाला विक्ति हूँ वो फिर से बर्तन धोने लगी नहीं, मैं कुछ भी कहने का प्रयास नहीं कर रही थी ये समझना मुश्किल है कि अगर काला और गुरा विक्ति आपस में शादी कर लें तो क्या समस्या है वो दोनों अलग-अलग संस्कृतियों से आते हैं और जैसे कि मैं और तुम उनकी अपनी कालों की भाषा भी है मुझे कोई दमस्या नहीं होती उस भाषा से लेकिन फिर भी वो फरक है उनकी संस्कृति का एक विक्ति और हमारी संस्कृति का एक विक्ति कभी भी एक दूसरे को सच में जान नहीं सकते है पत्नी ने कहा जैसे के तुम मुझे जानते हो हाँ जैसे मैं तुम को जानता हूँ वो फिर बोली लेकिन अगर वो दोनों एक दूसरे से प्रेम करते हो तो अब तो उसकी तरफ नहीं देख रही थे पर बर्तन जल्दी जल्दी धमने लगी थी उसने कुछ सोच कर कहा मेरी बात पर यकीन मत करो पर तुम आंकड़े देखो काले और गोरों की आपस में शादियां ज्यादलता तूट जाती है बर्तनों को एक इस्थान पर रखते रखते वो बोली आंकड़े हैं ठीक है लेकिन विदेशियों के बारे में क्या कहोगे शायद यही बात तुम ऐसे पति-पत्मी के बारे में भी कहोगे जो अलग-अलग देशों से आते हैं वो बोला हाँ मैं ऐसा ही सोचता हूँ तुम एक ऐसे विक्ति को समझ ही नहीं सकते जो बिलकुल अलग देश और अलग संस्कृती से आया हो पत्मी ने कहा फरक एद्यसा नहीं हमारी जैसा वो गुश्य से बोला हाँ फरक यह चांदी के बर्तन साफ नहीं हूँ या सब गंदे है उसने सभी बर्तन वापिस पानी में डाब दिया वो बर्तनों को उठा कर धूने लगी अचानक एक काटा उसके अंगुठे में घुश गया और खुन निकलने लगा वो बोला एन रुप जो हिला मस यहीं खड़ी रू वो दौर कर उपर गया और बात्रूम में से अल्कोहल कपास और एक बैंडेड लेकर नीचे आ लिया वो अपना हाथ पकड़े फिज के साथ सटी खड़ी थी उसने रुई को अल्कोहल में डुबा कर उसके अंगुठे के घाओ को अच्छे से साफ कर दिया उसने दबा कर जमाओ अकोन निकाल दिया और एक दो बुल्दो के बाद फिर से अल्कोहल लगा कर बैंडेड लगा दिया चिंता मत करो घाओ गहरा नहीं है कल सुबर तक तुमको पटा भी नहीं चले करके घाओ कर दा वो चुपचाप खड़ी उसको देख रही थी वो ध्यान से बैंडेड लगा रहा था वो बोला तुम उपर जाकार आराम करो मैं ये बर्टन करने हुआ नहीं मैं ठीक हूँ वो बोली मैं शुखाने का काम कर सकती हूँ वो बर्टन दोने लगा और कांटों पर विशेश ध्यान देने लगा वो बोली तो अगर मैं काली होती तो तुम मुझसे शादी नहीं करते है ना ये भगवाने यही तो तुमने कहा था है की नहीं वो बोला नहीं मैंने ऐसा नहीं कहा था ये प्रस्थनी आज़्यास पर दे मैं तो अपनी एक ही काली दोस्त को जानता था और वो मेरी वाद विवाद क्लब में पार्टनर थी परंतु उन दिनों मेरा और तुम्हारा प्रेम प्रसंग चल रहा था वो फिर बोली नहीं मानो अगर मैं काली होती और हम मिले भी होते तब तुम शायद किसी काले लड़के के साथ होती वो पानी से बर्तनों को दोने लगा पानी गरम था और बर्तनों को अच्छे से साफ कर रहा था वो बोली अगर ऐसा नहीं होता तो चलो मानो मैं काली हो और मैं किसी से भी जूड़ी हो यह नहीं हो हम एक दुसरे से मिलते हैं और हमको एक दुसरे से प्यार हो जाता है वो उसको घूर कर देखते हुए बोला देखो यह मुर्कता है अगर तुम काली होती तो हम साथ नहीं होते वो बोली पर फिर भी अगर होते तो क्या कहूं वो लंबी सास कीचते हुए बोला मैं काली हो पर मैं मैं ही हूँ और हमको एक दुसरे से प्रेम हो जाता है क्या तुम मुझसे शादी करोगे है वो सोचने लगा वो फिर बोली क्या तुम मुझसे शादी करोगे है वो बोला मैं सोच रहा हूँ मैं यकिन से कह सकती हूँ कि तुम मुझसे शादी नहीं करोगे तुम ना कहने वादे हो ठीक है अगर तुम ऐसा ही चाहती हो तो पताओ जल्दी हाँ या ना जल्दी पताओ ये भगवान है ठीक है ना ना वो बोली ठैंकिव वो रसवी से चली गई और अपने कमरे में घुस गई कुछ दिर बाद उसने सुना कि वो शायद किसी पत्रिका के पन्ने पलट रही थी वो जानता था कि वो बहुत ही घुस्से में थी और पढ़ नहीं रही थी उसने रसवी में काम समप किया और बाहर आ गया उसने कचरे की बाल्टी उठाई और उसको घर के बाहर रखने चल दिया रात एकदम साफ थी और कुछ तारे भी दिक रहे थे उसको शर्मा रही थी कि उसने अपनी पत्नी से जगड़ा कर लिया था अचानक दो कुत्ते उसके कचरे की बाल्टी की तरह लपके वो दोनों आपस में खेल रहे थे और खुश लग रहे थे कुतिया तो विशेश रूप से खुश लग रही थी और वो जमीन पर पलट रही थी और उचल भी रही थी जब वो वापिस आये तो घर के अंदर अंधेरा था वो बातरूम के अंदर थी उसने बाहर से ही उसका नाम पुकारा उसने जवाब नहीं दिया वो बोला मुझे माप कर दो and I am sorry मैं आगे से ऐसा नहीं कहूँगा मैं सब ठिक कर दूँगा ये मेरा वचन है वो बोली कैसे वो दरवाजे के पासा कर धीमे से बोला मैं तुमसे शादी करूँआ वो बोली देखेंगे जाओ विस्तर में घुच जाओ मैं आती हूँ वो बिस्तर में लेटकर उसके बात्रूम से निकलने का इंतजार करने लगा वो बोली बत्ती बन कर दो क्या बत्ती बन कर दो उसने विस्तर के पास बटन दबाकर बत्ती बन कर दी वो लेट कर इंतजार करने लगा अंधेरा हो गया था उसने कमरे में कुछ सरसरहाद सुनी लेकिन कुछ भी नहीं हुआ वो उठकर बैठ गया परन्तु अंधेरे में कुछ भी नहीं दिखा उसका दिल वैसे ही धड़क रहा था जैसे के शादी की पहली रात धड़का था उसको घर में किछी के चलने की आवाज आने लगी एक अजनभी के चलने की आवाज मित्रो पती-पत्नी के पीच बहुत सी बाते होती है और बहुत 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 फ़हमिया पती-पत्नी का संबंद बहुत ही नाजुक होता है और दोनों में से कोई नहीं जानता है कि आचानक कौन सी बात दोनों को एक बार फिर से अजनभी बना देती है ज्यान रखियेगा बहुत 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 धन्य होती बहुत बहुत है